हेलो गाइस, बेटा पहले क्विक रिवीजन लेते हैं फिर आगे बढ़ने वाले हम लोग, ठीक है। ज़्यादा हुआ नहीं चैप्टर तो फटफट रिवीजन हो जाएगा। Metals, non metals, physical properties, quantity ज़्यादा किसकी, मेटल्स की, कम किसकी, नॉन मेटल्स की। एल्यूमिनियम सबसे ज़्यादा। फिजिकल स्टेट, मेटल्स सॉलिड में रहते हैं मोस्टली, नॉन मेटल्स सॉलिड या गैस में रहते हैं, बट एक्सेप्शन मेटल का मर्क्यूरी जो कि लिक्विड में है, और नॉन मेटल का ब्रोमीन अगेन जो कि एक लिक्विड है। लस्टर मतलब शाइनी नेचर किसका है सर, मेटल का है, नॉन मेटल का नहीं है, बट एक्सेप्शन बेटा लेड जो कि मेटल है वो इतना शाइनी नहीं होता है, बट आयोडीन जो कि नॉन मेटल है वो अच्छा खासा शाइनी होता है। फिर हार्डनेस, स्ट्रेंथ और डेंसिटी मेटल्स की ज़्यादा होती है, नॉन मेटल्स की कम होती है, बट एक्सेप्शन किसका, लीनाक, तीनों का बेटा डेंसिटी, हार्डनेस या स्ट्रेंथ ज़्यादा नहीं होता है, जबकि यानी आपको पता है ये कहते हैं चक्कू से कट जाते हैं, तो अब तो देख ही रहोगे कितना कम इनका बेटा हार्डनेस वगैरह। बट एक्सेप्शन में बेटा हार्डनेस का एक्सेप्शन अपना नॉन मेटल के समय बोल सकते हैं डायमंड, बेटा वो बहुत ज़्यादा हार्ड होता है। चलिए ठीक है सर। मैलिएबिलिटी, डक्टिलिटी, बेटा मैलिएबिलिटी मतलब थिन शीट्स में कन्वर्ट होना, डक्टिलिटी मतलब थिन वायर से कन्वर्ट करना। बेटा मेटल्स होते हैं, नॉन मेटल्स नहीं होते हैं। बेटा मेटल्स में गोल्ड और सिल्वर को हाईएस्ट मैलिएबल और नियरली हाईएस्ट डक्टाइल होते हैं। कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बेटा मेटल्स कंडक्ट करते हैं, नॉन मेटल्स नहीं करते हैं। बेटा best conductor of electricity silver को बोल सकते हैं आप लोग। नॉन मेटल के इसमें एक्सेप्शन है बेटा ग्राफाइट जो कि कार्बन का एलोट्रोप है, बेटा वो स्टिल वो कंडक्टर रहता है, किसका, इलेक्ट्रिसिटी का रहता है, ठीक है। तो conductor of heat, conductor of heat में अगेन सिल्वर बेस्ट है आपका कंडक्टर ऑफ हीट, बट अपना जो लेड है वो बहुत पुअर कंडक्टर ऑफ हीट होता है अपना। मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट वगैरह जो रहती है, मेल्टिंग पॉइंट ही बोलते सॉरी बेटा हाई होती है, बहुत ज़्यादा हाई होती है किसमें, मेटल्स में, नॉन मेटल्स में कम होती है <coughs> सॉरी। बट बेटा इसका एक्सेप्शन बेटा मेल्टिंग पॉइंट हाई वाले का एक्सेप्शन अपना मेटल्स में बेटा गैलियम, सीजियम और लीनाक हाथ में मेल्ट होना शुरू हो जाते हैं, जबकि डायमंड जो कि बहुत ही ज़्यादा हाई मेल्टिंग पॉइंट वाला होता है। सोनरस मेटल्स होते हैं, नॉन मेटल्स नहीं होते, ठीक है सर। ये तो फिजिकल प्रॉपर्टीज फुद्दू सी है। केमिकल प्रॉपर्टीज होता है, metal plus oxygen will give you metal oxide and metal oxide is basic in nature. तो उसको किसका रिएक्ट करते थे अपन लोग, अपन रिएक्ट करते थे मेटल ऑक्साइड्स को बेसिक नेचर दिखाने के लिए अपन लोग एसिड का रिएक्ट करते हैं। तो मेटल ऑक्साइड प्लस एसिड हमें सॉल्ट प्लस वाटर देना शुरू कर देता था न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन के कारण पे। बट कई सारे मेटल्स, यानी कई सारे कुछ मेटल्स होना चाहिए सॉरी, कुछ मेटल्स ऐसे भी होते थे जो दोनों मेटल ऑक्साइड्स जो एसिड से भी और बेस से भी रिएक्ट करके सॉल्ट प्लस वाटर देते थे, मतलब वो दोनों बिहेवियर शो करते थे हमें। कौन से दोनों बिहेवियर बेटा, एसिडिक बिहेवियर भी और बेसिक बिहेवियर भी। तो इन्हें क्या बोलते थे हम लोग, एम्फोटेरिक ऑक्साइड बोलते थे। एग्जाम्पल क्या है बेटा, एल्यूमिनियम ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड, ठीक है। एल्यूमिनियम प्लस ऑक्सीजन आपका एल्यूमिनियम ऑक्साइड देता था, A L two O three, आपको मैंने क्रिस क्रॉसिंग सिखाया था, ये होना बेस चाहिए था, तो आप एच सी एल का रिएक्ट करोगे तो A L C L three plus H two को दे देगा, ये ठीक था। बट ये एसिड जैसा बिहेव भी करता है, तो आप जब एन ए ओ एच के साथ रिएक्ट करते हो तो ये क्या देता है, ना आलो two plus H two O, but ना आलो टू को कहते हैं सोडियम एल्यूमिनेट, ठीक है। वैसे ही अगर मैं जिंक का देखूँ, Zinc plus oxygen zinc oxide देगा, जो मेटल ऑक्साइड है बेसिक रहना चाहिए। एच सी एल के साथ रिएक्ट किया तो Z N C L two plus H two O दे देगा, चलती लाइफ। बट ये भी बेस के साथ में रिएक्ट करता है एन ए ओ एच और सॉल्ट प्लस वाटर देता है। तो रिएक्शन क्या हो जाती है बेटा इसकी भी, Z N O plus N A O H will give you Na two no two, यानी सोडियम जिंकेट, ठीक है, प्लस वाटर भी देता है ऑब्वियसली। तो बेटा ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड के एग्जाम्पल्स हैं हमारे। चलो ठीक है, तो मेटल ऑक्साइड बेसिक होते हैं, बेसिस वैसे वाटर में सॉल्यूबल नहीं होते हैं, बट हमारे कुछ मेटल ऑक्साइड से जो वाटर में सॉल्यूबल थे, फॉर एग्जाम्पल सोडियम का, लिथियम का और पोटेशियम का, लीना का, ये तीनों के तीनों के जो अपने ऑक्साइड्स हैं L I two O, N A two O, K two O, ये सब के सब वाटर में सॉल्यूबल थे। तो वो क्या बना देते हैं, L I O H, N A O H या के ओ एच। बेटा ये तीनों तीनों क्योंकि बेसिस थे जो वाटर सॉल्यूबल थे, इसीलिए इन्हें एल्कलीज या एल्कली मेटल भी बोला जाता है। एल्कली होता क्या था, वाटर सॉल्यूबल बेसिस। तो ये सब रिएक्शन जो हमने किए थे वो बेसिकली क्यों किए थे, हम रेट ऑफ रिएक्शन देखना चाहते हैं कौन ज़्यादा रिएक्टिव है कौन कम रिएक्टिव है। तो हम क्या पाते हैं बेटा, जब सोडियम या पोटेशियम को हम लोग ऑक्सीजन का रिएक्ट या बर्न करते हैं बेटा, वो यानी ऑक्सीजन का रिएक्ट करते हैं, बर्न नहीं होना, ऑक्सीजन का रिएक्ट करते हैं तो बहुत जल्दी से रिएक्ट करके आग पकड़ लेता है। तो आप इस कारण से इसे ओपन एयर में रख नहीं पाते हो, अपने इसे केरोसिन में रखते हैं। तो वाटर में क्यों नहीं रखते, देखेंगे अपन लोग, आप तो चल मारिए उसी सर। नेक्स्ट बेटा M G A L Z N P B, यानी मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक और लेड। बेटा ये सब की सब ऑक्सीजन से रिएक्ट करते हैं पर उतना हाई विग्रोसिटी से रिएक्ट नहीं करते, कंपेरेटिवली कम से करते हैं। वो अपने खुद के ऊपर एक पतली लेयर बना लेते हैं, प्रोटेक्टिव लेयर बना लेते हैं। किसकी बना लेते हैं बेटा प्रोटेक्टिव लेयर? वो जो भी आप मेटल का ऑक्साइड रहेगा उसकी प्रोटेक्टिव लेयर बनाते हैं। ये एनोडाइजिंग में इसलिए यूज हो जाता था। तो आयरन, बेटा आयरन खुद तो इसका रिएक्ट नहीं करता था ऑक्सीजन का इतना फट से, बट अगर आयरन फाइलिंग छीले हुए आयरन लेंगे तो वो आग पकड़ लेता था, ठीक है। कॉपर, बेटा कॉपर अपने साथ ऑक्सीजन का रिएक्ट करके ब्लैक लेयर बनाता था कॉपर ऑक्साइड का, सी यू ओ, ध्यान रखना ब्लैक कलर का होता है। और सिल्वर और गोल्ड लकीली ऑक्सीजन का रिएक्ट ही नहीं करते, हाई टेम्परेचर पर भी ले जाओ तो भी रिएक्ट नहीं करते। अब बेटा अपन लोग आज नया सेट ऑफ रिएक्शन देखने वाले हैं। तो कौन सा रिएक्शन देखने वाले अपन लोग, मेटल्स का पानी के साथ कैसा रिएक्शन है। बेटा देखिए मेटल्स का दो तरीके का होता है पानी का रिएक्शन, मेटल प्लस वाटर। अब ये वाटर मेरा बेटा कोल्ड हो या फिर हॉट हो, बट लिक्विड स्टेट में हो। लिक्विड स्टेट में अगर वाटर रहेगा मेरा तो ये बनाएगा मेटल हाइड्रोक्साइड प्लस हाइड्रोजन। क्या बना लेगा बेटा वो, मेटल हाइड्रोक्साइड प्लस हाइड्रोजन। अब ये जो वाटर है मेरा, that water can be, sorry, ये कोल्ड भी चल जाएगा मुझे और ये मुझे हॉट भी चल जाएगा, बट अगर लिक्विड स्टेट में है तो मेरा metal hydroxide plus hydrogen gas बनाएगा। चलो ठीक है। अब यही चीज़ मान लो अगर मैं मेटल को स्टीम के साथ रिएक्ट कर रहा हूँ, स्टीम पता है ना, गेशियस स्टेट ऑफ चलते ये वाटर, तो ये मेटल ऑक्साइड प्लस हाइड्रोजन गैस ही बनाएगा। आप चाहो तो ऐसा एरो एरो दिखा सकते हो, ठीक है। ये आपको बेसिस रटने पड़ेगा, ठीक है। अब देखो अपन लोग अलग अलग मेटल्स का रिएक्शन देखने वाले हैं। चलो ठीक है, पहले अपन लोग सोडियम का देखते हैं, ठीक है। सोडियम का देखो, जब सोडियम रिएक्ट करता है ना वाटर के साथ में, देखो ये N A water N liquid, एक सेकंड, चलो एक, एक, एक ये चीज़ बताने के लिए कुछ और बताता हूँ आपको। मैंने आपको तीन तरीके के वाटर की बात की है, कोल्ड, हॉट और स्टीम। अब बेटा देखो, जो मेटल कोल्ड वाटर के साथ भी रिएक्ट कर जाएगा ना, यानी इतने कम टेम्परेचर के वाटर के साथ भी रिएक्ट कर गया, मतलब वो हाईली रिएक्टिव है। जो इंसान कोल्ड वाटर से नहीं पर हॉट से कर रहा है तो वो कंपेरेटिवली कम है। कुछ इंसान है कि मेटल मेरा, कुछ मेटल मेरा कोल्ड से भी नहीं हॉट से भी बट स्टीम से कर रहा है, मतलब वो और कम रिएक्टिव है। और जो ना हॉट से ना कोल्ड से ना स्टीम से कर रहा है, किसी से रिएक्ट नहीं करे, वो लीस्ट रिएक्टिव है, ठीक है। तो उसके बेसिस में मैं देखने वाला था। चलो ठीक है, तो पहले मैं सोडियम का देख रहा हूँ। बेटा सोडियम ना कोल्ड वाटर के साथ भी रिएक्ट कर जाता है, ठीक है। रिएक्शन कैसे होती है, Na plus H two O, बेटा ये लिक्विड है, ठीक है। मुझे पता था अगर लिक्विड वाटर है वो हॉट हो या कोल्ड हो, क्या देगा, मेटल हाइड्रोक्साइड। तो देखो सर मेटल और ये hydroxide, valency one one criss cross किया तो एन ए ओ एच ही बना मेरा, ठीक है सर। तो N A O H plus hydrogen gas release होगी। अब देखो बेटा इसके अंदर हीट एनर्जी भी रिलीज होती है। बेटा हीट इतनी ज़्यादा रिलीज हो जाती है, उसका इतना ज़्यादा इंपैक्ट होता है कि हाइड्रोजन में आग लग जाती है। जैसे हाइड्रोजन में आग लगती है मतलब सोडियम में भी आग लग जाती है, यानी मेटल भी आग पकड़ लेता है। तो आपको पहले बताया था ना, सोडियम को हम लोग पानी में क्यों नहीं रखते थे कि देखो वापस से आग पकड़ रहा है वो। सेम चीज़ बेटा मैं पोटेशियम के साथ भी देखूंगा तो वो भी मेरा कोल्ड वाटर का रिएक्ट कर लेता है। K plus H two O, again liquid है, मेटल हाइड्रोक्साइड बनेगा, के की वैलेंसी वन, ओ एच की वैलेंसी, ओ एच की वैलेंसी भी मेरी वन, क्रिस क्रॉस किया के ओ एच बनने वाला है ये भी, ठीक है, प्लस हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी प्लस हीट। अगेन बेटा ये हीट अगेन इतनी तेज होती है कि हाइड्रोजन का आग पकड़ लेता है, हाइड्रोजन का आग पकड़ने के कारण पोटेशियम भी आग पकड़ लेता है। देखो सोडियम और पोटेशियम दोनों की दोनों कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट करने को रेडी होते हैं, और साथ में कैसे रिएक्ट करते हैं बेटा कि वो आग पकड़ लेंगे। कैसे आग पकड़ेंगे, देखो जैसे ही रिएक्ट करते हैं वाटर के साथ, कोल्ड वाटर के साथ में, तो वो लोग मेटल हाइड्रोक्साइड प्लस हाइड्रोजन तो बना लेते हैं। अब ये टेम्परेचर इतना ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है कि हाइड्रोजन आग पकड़ लेती है। जैसे ही हाइड्रोजन ने आग पकड़ा तो आपका मेटल भी आग पकड़ लेता है, ठीक है। तो ये किसका देखा हमने, सोडियम और पोटेशियम का रिएक्शन देखा कोल्ड वाटर के साथ में। चलिए ठीक है, अब हम लोग कैल्शियम का देखते हैं रिएक्शन। बेटा कैल्शियम भी कोल्ड वाटर के साथ में रिएक्ट करने को रेडी रहता है, ठीक है। देखिए कैल्शियम प्लस कोल्ड वाटर हमें क्या देगा, ये कैल्शियम की वैलेंसी टू, हाइड्रोक्साइड की वैलेंसी वन, तो किसको हो गया C A O H whole twice है ना, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड दे देगा।
प्लस हाइड्रोजन रहेगा मेरा। अब बेटा इसमें जो हीट एनर्जी रिलीज हो रही है ना, वो इतनी ज़्यादा नहीं है कि हाइड्रोजन आग पकड़े, हाइड्रोजन आग नहीं पकड़ता है। बट होता क्या है, अब देखो ये कैल्शियम था, हाइड्रोजन जा जाके जा जाके इसके ऊपर चिपकना शुरू हो जाता है मेटल के ऊपर। अब जैसे चिपकता है तो बेटा इसकी एवरेज डेंसिटी कम हो जाती है वाटर से, तो जाके कैल्शियम फ्लोट करना शुरू कर देता है। तो क्या हो जाता है बेटा, जब कैल्शियम वाटर के कोल्ड वाटर का रिएक्ट करता है, देखो यहाँ पे देखो सोडियम का क्या हुआ, आग लग गई, पोटेशियम का क्या हुआ, आग लग गई, पर कैल्शियम का क्या हुआ, वो फ्लोट करना शुरू हो गया। क्यों? कि हाइड्रोजन जाके उसके ऊपर चिपकना शुरू होता है, एवरेज डेंसिटी कम हो जाती है पानी से, तो वो जाके ऊपर जाके फ्लोट करना शुरू कर देता है। चलिए ठीक है सर। नेक्स्ट बेटा मैग्नीशियम। बेटा मैग्नीशियम कोल्ड के साथ वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करता है, बट वो हॉट वाटर के साथ रिएक्ट करता है। देखिए मैग्नीशियम प्लस वाटर हमें क्या देगा, अगेन वाटर लिक्विड स्टेट में है मेरा, तो हाइड्रोक्साइड जाएगा तो मैग्नीशियम और हाइड्रोक्साइड ये टू है, ये वन, तो M G O H whole twice, ठीक है, तो बन जाएगा M G O H whole twice plus hydrogen. Again same, ये हाइड्रोजन भी आग नहीं पकड़ता है, पर जाके मेटल के ऊपर चिपक के उसकी एवरेज डेंसिटी कम करके उसको फ्लोट कराना शुरू करवा देता है, ठीक है। तो देखो अभी तक अपने चार देखे, कौन से कौन से देखे, सोडियम पोटेशियम देख लिए, दोनों में आग पकड़ लेती थी, कोल्ड वाटर में भी। कैल्शियम कोल्ड वाटर के इसमें फ्लोट करना शुरू होता था, मैग्नीशियम हॉट वाटर के इसमें फ्लोट करना शुरू होता था। चलिए ठीक है। अब एल्यूमिनियम देख रहे हैं बेटा, बेटा एल्यूमिनियम ना तो कोल्ड से करता है ना हॉट से करता है, वो स्टीम से करता है, ये करता है गैसियस स्टीम से। अब हमें पता है, देखिए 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 देखिए, अगर वो स्टीम से कर रहा है, गैसियस से कर रहा है, तो मेटल ऑक्साइड तक के ही जाने वाला है, ठीक है सर। तो देखिए एल्यूमिनियम और ऑक्सीजन, ये टू वैलेंस, ये थ्री वैलेंस, ये टू वैलेंस, A L two O three बनने वाला है, ठीक है sir, plus hydrogen gas release होने वाली है, ठीक है। ये किससे किया उसने, गैसियस स्टेट वाले यानी स्टीम से किया था। अब आयरन देखो, आयरन भी ना कोल्ड से ना हॉट से, बट स्टीम से रिएक्ट होता है। अब देखो इसमें क्रिस क्रॉस नहीं चलेगा आपका, इसको ना ऐसा बोलते हैं आयरन, इसकी दो वैलेंसी एक साथ चलती है, टू कॉमा थ्री ऑक्साइड, ये वाला ऑब्जेक्ट बनाता है, वो कंपाउंड बनाता है, जिसे बोलते हैं एफ ई थ्री ओ फोर। आपको इसमें बहुत ज़्यादा नहीं है कि सर दोनों वैलेंसी कैसे एक साथ आ रहा है, तो कंफ्यूज मत होइए, ब्लाइंडली आप लोग मेरे कहने पे एक्सेप्ट कर लीजिए, F E three O four बनाता है, प्लस ऑब्वियसली हाइड्रोजन भी ये बनाने वाला है, ठीक है। तो देखो ये दोनों की दोनों मेरे कैसे रिएक्ट किया बेटा, स्टीम के साथ रिएक्ट किया, ये दोनों के मेरे स्टीम के साथ रिएक्ट किया, ठीक है, ठीक है। और लास्ट बेटा लेड, लेड हो गया, कॉपर हो गया, सिल्वर गोल्ड हो गया अपना, ठीक है ना, सिल्वर गोल्ड वगैरह हो गया, ये तो रिएक्ट ही नहीं करते, हॉट हो, कोल्ड हो या स्टीम हो, किसी का रिएक्ट नहीं करते। देखो आज का कंसेप्ट बहुत ईजी है, मैं आपको स्टार्टिंग से आपको समझा रहा हूँ। हम लोग ना बेटा वाटर के साथ अभी रेट ऑफ रिएक्शन देख के हम लोग रिएक्टिविटी सीरीज अपनी बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो देखो हमने जब सोडियम और पोट-, देखो पहले तो हमने क्या देखा, मेटल को अगर वाटर के साथ रिएक्ट करता हूँ तो लिक्विड स्टेट में होता है बेटा, सॉलिड स्टेट आई की बात नहीं करते, जो लिक्विड स्टेट में हो बेटा वो कोल्ड वाटर हो या हॉट वाटर हो, जो भी हो, अपना मेटल हाइड्रोक्साइड बनने वाला है और हाइड्रोजन गैस रिलीज होने वाली है। अब यही अगर मेटल स्टीम के साथ रिएक्ट कर रहा है तो हमारा मेटल ऑक्साइड और हाइड्रोजन बनने वाला है, ठीक है। तो देखो अगर मेरा मेटल सोडियम और पोटेशियम है बेटा, ये दोनों कोल्ड से रिएक्ट करने को रेडी रहते हैं, रादर रिएक्ट करके मेटल हाइड्रोक्साइड पर हाइड्रोजन बनाते हैं। इतना ज़्यादा एक्सोथर्मिक होता है रिएक्शन कि जो हीट निकलती है उससे हाइड्रोजन में आग लग जाती है, हाइड्रोजन में आग लगती है तो मेरे मेटल में भी आग लग जाती है। पहले पढ़ा हुआ है अपन ने कि वो ऑक्सीजन का रिएक्ट करे तो आग पकड़ता, अभी पढ़ा अपन लोगों ने क्या कि अगर वो पानी का रिएक्ट करे तो आग पकड़ता है, इसलिए ना तो हम एयर में ना तो वाटर में, उसे हम लोग काई में स्टोर करते हैं, केरोसिन में। तो आपको एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि वाई या फिर where is sodium and potassium stored and why, तो आप बोलेंगे it is stored in kerosene. Why? Because in open air it reacts with oxygen and catches fire, आपको रिएक्शन लिखना पड़ेगा। And also in water it reacts with water and catches fire, उसका भी रिएक्शन लिखना पड़ेगा। इसलिए अपन लोग कहाँ स्टोर करते हैं उसे, सिंपली अपन लोग स्टोर कर लेते हैं परफेक्ट केरोसिन में। फिर हमने देखा कैल्शियम का, बेटा कैल्शियम देखो कोल्ड वाटर का रिएक्ट कर रहा है बट इतना विगरस नहीं है रिएक्शन, तो उसके जो हाइड्रोजन बबल्स जो है वो मेटल के बाद चिपक जा रहा है, तो वो फ्लोट करना शुरू कर रहा है हमारा, ठीक है। मैग्नीशियम देखो, मैग्नीशियम हमारा को-, ना कोल्ड, कोल्ड वाटर से रिएक्ट नहीं कर रहा, हॉट से कर रहा था, बट अगेन आग नहीं पकड़ा, वो भी फ्लोट करना शुरू हो गया था क्योंकि हाइड्रोजन मेटल, हाइड्रोजन मेटल के बाद चिपक गए थे। फिर एल्यूमिनियम और आयरन ना कोल्ड से ना हॉट से, वो किया था स्टीम से, और क्या बनाया था इसमें aluminium oxide, hydroxide, aluminium oxide और हाइड्रोजन, यहाँ पे F E three O four plus hydrogen बनाया था, ठीक है। और हमारा लेड, कॉपर, सिल्वर, गोल्ड तो रिएक्ट किया ही था। बेसिकली इसके हिसाब से देखूँगा मैं तो मुझे ये तो समझ में आ गया कि सर सोडियम और पोटेशियम जो है, सोडियम एंड पोटेशियम ज़्यादा रिएक्टिव है कैल्शियम से, क्योंकि यहाँ पे रेट ऑफ रिएक्शन ज़्यादा थी, यहाँ पे कंपेरेटिवली कम थी। और ये ज़्यादा है मैग्नीशियम से, क्यों? ये कोल्ड से कर रहा था, इसके लिए हॉट चाहिए था। और ये ज़्यादा है रिएक्टिव एल्यूमिनियम एंड आयरन से, चलो ठीक है, क्योंकि ये स्टीम से करते हैं। और ये सब ज़्यादा है P B, C U, A G, A U से। हमें वही रेट ही तो देखना था, तो वही चीज़ हम लोग ने देख लिया। बट अगेन देखो एक प्रॉपर तरीके से हम रेट नहीं देख पाए हैं, थोड़ा टाइम है जब हम लोग प्रॉपर तरीके से रेट देख पाएँगे, ठीक है। चलिए एक बार इस चीज़ को अपने यहाँ से देख लेते हैं। When metal reacts with water, वो हॉट हो या कोल्ड हो, तो metal plus water will give you metal hydroxide plus hydrogen gas release होगी। और वैसे ही when metal will react with steam, तो मेटल प्लस वाटर जो कि स्टीम फॉर्मेट का है, वैसा जो मेटल ऑक्साइड प्लस हाइड्रोजन। यहाँ पे आप लोगों को प्रॉपर तरीके से हर एक चीज़ दी हुई है, अब बेटा देखो मैंने ना रिएक्शंस बैलेंस नहीं किए थे, मैंने आपके लिए रिएक्शन बैलेंस करने के लिए छोड़े हुए हैं वाले। सजेशन ये है प्लीज़ बैलेंसिंग के बाद खुद से ट्राई कर लीजिएगा। देखिए सोडियम पोटेशियम कोल्ड वाटर का रिएक्ट किए, आग पकड़ लिए। कैल्शियम कोल्ड वाटर का रिएक्ट किया, फ्लोट किया। मैग्नीशियम हॉट वाटर का रिएक्ट किया, फ्लोट किया। आयरन और एल्यूमिनियम स्टीम का रिएक्ट किया और ऑक्साइड बनाया बेटा, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। वो हाइड्रोक्साइड नहीं बनाया उन्होंने, ऑक्साइड ही बनाया। और ये चारों के चारों तो does not react with water at all, खत्म आज का, ठीक है। देखो बेटा आप लोगों को अगर ये चीज़ याद रहेगा ना कि sir metal plus oxygen metal oxide होता है, मेटल प्लस वाटर हमारा मेटल कहते हैं हाइड्रोक्साइड का हाइड्रोजन, मेटल ऑक्साइड का हाइड्रोजन, ये चीज़ें पता होगी तो आपको रिएक्शन पागल सामान रटना नहीं पड़ेगा। आपको हेडिंग पता है कि कैसा रिएक्ट करते हैं तो आप नीचे का फिर कर सकते हो। बस फिर आपको टेम्परेचर वगैरह जो है, कोल्ड का कौन, हॉट का कौन, स्टीम का कौन, वो चीज़ें याद रखनी पड़ेगी। फेयर है यहाँ तक है? चलिए बेटा प्लीज़ ये यहाँ तक का आप लोग अच्छे से कर लीजिएगा। मैं जेन्युइन सजेशन ये रहेगा कि रिएक्शंस खुद से लिख के देखिएगा, यानी कैसा, ये, ये पूरे पूरे एलिमेंट ले लीजिएगा, फिर याद से कोशिश करेंगे कौन किससे रिएक्ट करता है, रिएक्शन लिखिएगा और फिर बैलेंस कीजिएगा। आपको वार्म अप लेक्चर में प्रॉपर तरीके से आपको रिएक्शन कैसे लिखा जाता है वो बताया था, फिर उसके बाद में आपको बैलेंसिंग कैसे की जाती है वो भी बताया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट लेक्चर मिलता है, बाय।